मिशन चंद्रयान 3 चंद्रमा के दक्षणी ध्रूप पर पहुचने वाला दुनिया का पहला देश बना भारत मिशन मंगल यान पहले ही प्रयास में मंगल ग्रह की कक्षा तक पहुचने वाला दुनिया का पहला देश बना भारत एक समय था जब भारत को थीसरी दुनिया का देश कहा जाता था लेकिन मोधी सरकार ने अपने दस सालों में भारत को दुनिया की शक्ती का बड़ा केंद्र बना दिया है अंतरिक्ष से लेकर रक्षा शेत्र तक स्वास्त से लेकर बाजार से सामान खरीदने तक डिजिटल भारत आज गाओं गाओं की प्रगती का माध्यम बन रहा है भारत में 121 करोड से अधिक लोग मोबाइल और 89 करोड लोग स्मार्ट फोन का उपयोग करने लगे हैं भारत की 1,98,000 पंचायतों को आप्टिक फाइबर से जोड़ा जा चुका है DBT के माध्यम से पैसा सीधा गरीबों के खाते में पहुँच रहा है जिससे 2,73,000 करोड रुपे की बचत हुई है भारत का UPI डिजिटल इंडिया के निर्माड में मील का पत्थर साबित हुआ है 2023 में रिकॉर्ड सो अरब से अधिक UPI ट्रांजेक्शन हुए 182,000,000 करोड का लेंदेन हुआ और दुनिया का 46 प्रतिशत डिजिटल ट्रांजेक्शन भारत के UPI के माध्यम से हुआ रक्षा शेत्र में स्वदेशी तकनीक के प्रयोग से भारत के रक्षा निर्यात में 334 प्रतिशत की व्रद्धी हुई है आज भारत वैज्ञानिक रिसर्च प्रकाशन में विश्व के शीर्ष पांच देशों में से एक है दो दशकों में भारत में 90,000 से ज्यादा पेटिंट फाइल हुए हैं भारत एक मात्र ऐसा देश है जिसे सभी 22 अधिकारिक भाशाओं में . भारत डोमेन प्राप्त है मोधी सरकार में आधार, UPI, PG Locker, ARO के सेतू, E-Sanjeevni, E-Hospital और E-Office जैसे डिजिटल प्लाटफॉर्म्स ने आम भारतिये के जीवन को आसान बनाया है क्वांटम कंप्यूटर हो, सूपर कंप्यूटर हो या सेमी कंड़क्टर, टेकनॉलोजी के हर शेत्र में भारत मजबूती के साथ अपने पाउँ जमां के खड़ा है इसके साथ ही IIT मदरास और SAMEER कोलकाथा 5G से आगे बढ़ते हुए 6G टेकनॉलोजी के विकास की दिशा में कारे कर रहे हैं मोदी सरकार के नेतरतों में गाउं से लेकर अंतरिक्ष तक टेकनॉलोजी के अभूतपूर विकास ने असंभव को संभव करके दिखाया है और विकास की ये तेज रफ्तार बता रही है कि मोदी जी के नेतरतों में विक्सित भारत का संकल्प पूरा होने वाला है